तो हालो गाइस कैसे हैं अभी तक हमारा खाने का चल गाता है अब हम आपको कुस टिप्स देंगे हाउस होल्ड की चीज़ां के लिए तो आज हम बताएंगे आपको कि जैसे बैड से हम उठते हैं तो बहुत सारे रिंकल्स चादर पर पढ़ जाते हैं और आजकल आप में बताएंगे कि इस तरह से आपने बैड शीट को पपर रिंकल्स फ्री करके पिछाना है जैसे हम उठते हैं तो यह हमारे सारी रिंकल्स पर जाती हैं बैड शीट के अंदर जिनको हम साइट से इस तरह से हम इसको दबाने की कोशिश करते हैं यह देखिए ऐसे तो कई बारी क बैड बैड के लिए तो उसको उठा कर और इस तरह से बार बार उसको अंदर करना यह से ना आपके नेल्स वगएरा पर नेल्स हर्ट हो जाते कोई बार तूट जाते हैं यह उठाने में बड़ी दिक्कत होती है उगलियों में कई भर हर्ट हो जाता है तो इसके लिए हम साइट से इस बैड शीट को इस तरह से इकल कर दो अब हम क्या करेंगे इसके लिए एक लेंगे कोई भी पुरानी कौम जो तूटी हुए होती है वह हम ले लेंगे और इससे हम देखिए इससे ना हम इसको इस तरह से दबाते जाएंगे इससे क्या होगा कि आपका हाथ भी हर्ट नहीं होगा कितना इजिली और कितने अराम से बिल्कुल इकुल आपका यह कितने इकुल इसकी सेटिंग होती जा रही है और ना आपके हाथ में कोई चोट लगेगी और बड़े अराम से ना आप उगद्दा उठाना पड़ेगा देखें कितने अराम से सब बैट शीट इसमें सेट होती जा रही है और देखें बैट शीट कितने इकुली और इवनली सेट हो गई है यह देखें कितनी आसान ट्रिक है बैट शीट को सेट करना बैट बिलकुल रिंकल फरी कोई इसमें देखिए कोई कोई भी कोई सिल्वर्ट कोई रिंकल्स कुछ भी नहीं और कितना अच्छ लग रहा है बैट तो देखनल के बैट ओणक पी इसमें कोई आपके पौराया है वेस्ट होंगी है कोई भी आप चौड़ी चीज लेखते हो कौम जर्नली घर में मिली जाती है और उससे आप साइड में करिए देख आपको ना तो घंदा उठाना पड़ेगा ना आपके हातों कोई पाप्ब्रम होगी और जो काओ आपका दस मिंट में हो दो मिनिट में आपका सेट हो जाएगा झारी लो में आपके हातों कोईा वाई जापके होरो ही और उससालाओी है